हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे जीन पियाजे की थ्योरी। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था। संज्ञानात्मक विकास का मतलब क्या होता है कि हमारे ज्ञान का विकास हो रहा है, हमारा जो कॉग्निशन है उसका डेवलपमेंट हो रहा है, मतलब हमारे माइंड का डेवलपमेंट हो रहा है, जहाँ से हम किसी भी चीज़ को सोचते हैं, समझते हैं, रिएक्ट करते हैं। जो हमारा पूरा जो मेंटल, जो हमारे दिमाग की प्रोसेसिंग हो रही है, उसका डेवलपमेंट कैसे होता है जैसे ही बच्चा पैदा होता है तो उसके दिमाग में किस तरह से चीज़ें इनबिल्ट होती रहती हैं, वो वहाँ पर इकट्ठी होती रहती है टाइम टू टाइम। ये हम लोग पढ़ेंगे संज्ञानात्मक सिद्धांत में। तो आज हम पढ़ेंगे जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। तो जीन पियाजे ने ये कहा था कि बच्चे जैसे ही पैदा होते हैं वो क्या होते हैं, बच्चे नन्हे वैज्ञानिक होते हैं, व्यक्ति जन्म से क्रियाशील होता है, मतलब बच्चे पैदा हो गए तो वो ऑटोमेटिक एक्टिव हैं चीज़ों को सीखने के लिए, मतलब अपने दिमाग को क्या करते हैं, बिल्डअप करने लगते हैं खुद से ही, किसी और की ज़रूरत नहीं होती है। तो इनका बेसिकली यही कहना है कि बच्चे को कोई और नहीं सिखाता है, age by age, day by day बच्चे क्या होते हैं, अपने आप ही लोगों से, आसपास की चीज़ों से वो खुद को इंटलेक्ट करके खुद से सीख जाते हैं। ये कहा था जीन पियाजे ने। इनकी थ्योरी का नाम है संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, विकासी अवस्था का सिद्धांत, मानसिक वृद्धि का सिद्धांत। यहाँ पे क्या है, आपका मेंटल डेवलपमेंट किस तरह से हो रहा है, मेंटल इंक्रीमेंट, ठीक है। इन्होंने प्रयोग बच्चों पर किया था। इन्होंने बोला था जो बच्चे होते हैं वो नन्हे वैज्ञानिक होते हैं, व्यक्ति जन्म से क्रियाशील होता है। इनकी जो बुक थी वो थी language and thought of child. तो जैसे ही बच्चा कोई भी चीज़ सीखता है, एज ए ह्यूमन बीइंग, जैसे ही वो आता है यहाँ धरती पर आता है तो उसका जो माइंड होता है पूरी तरह ब्लैंक होता है, लेकिन तुरंत वो क्या करता है, चीज़ों को सीखने लगता है, देखने लगता है, वो चीज़ों को क्या होता है कि कैप्चर करने लगता है in the form of images, symbol, ये सब चीज़ें। तो वो क्या होता है, धीरे धीरे उसके माइंड में वो सब चीज़ें इनबिल्ट ही तो हो रही है ना, इकट्ठी तो हो रही है कि जो वो चीज़ें देख रहा है, जो वो चीज़ें आसपास देखता रहता है, वो उसके दिमाग में क्या होता है, स्टोर्ड होता जाता है। तो इसमें कुछ प्रोसेस होता होगा कि हम किस तरह से देख रहे हैं, हमारे माइंड में किस तरह से चीज़ें इकट्ठी हो रही हैं और हम किस तरह से उसको हम समझ पाते हैं और अपने व्यवहार के थ्रू, बिहेवियर के थ्रू उसको हम क्या करते हैं, प्रकट करते हैं। तो यहाँ पर है जो आपकी संज्ञानात्मक कार्यविधि होती है, इसमें दो चीज़ें होती है। पहला होता है संगठन, दूसरा होता है अनुकूलन। जो संगठन होता है जिसको हम इंग्लिश में Organisation कहते हैं, इसका मतलब क्या होता है, इसका एकदम सिंपल सा टर्म है ना कि आपका दिमाग पूरी तरह से ब्लैंक है। जैसे ही बच्चा यहाँ पर आया, धरती पर आया, वो कुछ चीज़ें सीख रहा है, फिर दूसरी चीज़ सीख रहा है, फिर तीसरी चीज़ देख रहा है, चौथी चीज़ देख रहा है। तो वो जो चीज़ें देखते जा रहा है, सीखते जा रहा है, वो उसके दिमाग में one by one one by one क्या हो रहा है, स्टोर्ड होता जा रहा है। तो ये सारी सूचनाएँ उसके लिए क्या होती है, Organisation में जो सूचनाएँ होती है वो नवीन सूचनाएँ होती है कि मतलब हम क्या करें, नई नई सूचनाओं को, नए नए इन्फॉर्मेशन को अपने माइंड में ऑर्गेनाइज्ड करते जा रहे हैं। तो यही है प्रत्यक्षीकृत तथा बौद्धिक सूचनाओं को व्यवस्थित करना। मतलब जो भी हम अपने सामने देख रहे हैं, जो भी चीज़ें हमें दिख रही है, उसको हम क्या कर रहे हैं, अपने माइंड में स्टोर्ड करते जा रहे हैं। अब हम इसके बाद आते हैं अनुकूलन की, कि अनुकूलन की ज़रूरत कब पड़ती है हमें।
अनुकूलन तब आता है जब कोई भी जैसे हमारा जो नया अनुभव है उसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं। मतलब कि जो चीज़ हम पहले से जानते रहते हैं और जो चीज़ें हम अब जानने वाले होते हैं उसके बीच में हम कंफ्यूज हो जाते हैं। इसको हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। जैसे आप लोगों को नल खोलने आता है कि किस तरह से नल खोला जाता है ना, नॉर्मली जैसे, बट होता क्या है कि आप किसी फाइव स्टार होटल में जाते हैं कहीं पे, और आजकल अच्छी अच्छी जगहों पर जाएँगे तो आप देखेंगे कि कई तरह के नल होते हैं, ठीक है, ऑटोमेटिक होते हैं और आपका टाइमर वाले होते हैं, ठीक है, सेंसर वाले होते हैं। तो आपको पता नहीं रहता है कि अगर आप पहली बार यूज करने जा रहे हैं, आपको नल का कॉन्सेप्ट मालूम है कि नल किस तरह से खुलता है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, संगठन के थ्रू हमारे माइंड में है नल का। लेकिन अनुकूलन कब आया हमारे दिमाग में, जब हमने नए तरीके के नल को देखा, लेकिन हमें अब समझ ही नहीं आ रहा है कि ये नल खुल कैसा रहा है, हम कोशिश तो बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। तो उस कोशिश में क्या आएगा, आपका आत्मसातीकरण आएगा, समायोजन आएगा। आत्मसातीकरण में क्या आएगा कि हम वहाँ पर जाकर जिस तरह से खोलते थे उसी तरह से खोलने की कोशिश कर रहे हैं, बट हम उसको खोल नहीं पा रहे हैं। फिर हम क्या करेंगे कि तीन चार बार ट्राई करेंगे, फिर उसके बाद हम सीख जाते हैं, या तो किसी और को देखते हैं कि वो कैसे ओपन कर रहा है, उसको देखकर हम उस चीज़ को सीख गए। जब हम उस चीज़ को सीख गए तो ये हो गया आत्मसातीकरण कि वो अब नया नल जो है वो किस तरह से खुलता है। तो हमारा जो पुराना जो तरीका था नल खोलने का, जो नया तरीका था, अब हम दोनों को ऐड कर देंगे ना पुराने वाले में कि नल इस तरह से भी खुलता है, नल इस तरह से भी खुलता है। तो अब हम आते हैं समायोजन पे। तो समायोजन में क्या है कि नवीन अनुभव से पूर्ववर्ती बौद्धिक संरचना में सुधार, विस्तार या परिवर्तन से है। तो इसमें हमने क्या किया है, विस्तार किया है, क्योंकि नए तरीके से हमें टैप खोलना आ गया, एक तरीके से आता था, दूसरे तरीके से भी आ गया। तो हमने क्या किया, अपने नए अनुभव से जो भी हमारा पुराना संगठन था बौद्धिक संरचना का, उसमें हमने विस्तार किया है, एक और तरीका जान लिया है नल खोलने का। तो ये आपका होगा समायोजन। असिमिलेशन होता है, फिर इक्विलिब्रियम आता है, कंफ्यूजन, ट्राइंग बैलेंस, एकोमोडेशन, जो हमने आपको पूरा एग्जाम्पल के थ्रू बता दिया है कि किस तरह से होता है।
अब पियाजे ने चार अवस्थाएँ बताई हैं जो कि सरल से जटिल की ओर है। पहला है संवेदी गामक, जिसको हम सेंसरी मोटर कहते हैं, ज़ीरो से टू इयर्स तक। फिर उसके बाद है पूर्व संक्रिय संक्रियात्मक प्री ऑपरेशनल, जो कि टू से सेवन ईयर्स तक है। फिर उसके बाद है आपका मूर्त संक्रियात्मक कॉन्क्रीट, फिर उसके बाद ये सेवन से ट्वेल्व ईयर्स है। फिर उसके बाद है औपचारिक या अमूर्त, जो कि आपका है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, जो कि है ट्वेल्व से फिफ्टीन ईयर्स। अब हम इसको वन बाय वन करके क्या करेंगे, डिटेल में समझते हैं। जो फर्स्ट स्टेज है वो है संवेदी गामक, ज़ीरो से टू ईयर्स। इसमें बच्चा क्या होता है, जैसे ही बच्चा पैदा होता है तो क्या तुरंत बोलने लगता है, या तो क्या तुरंत लोगों से अपने जो एक्शंस होते हैं वो बोल कर या तो किसी और थ्रू से देता है? नहीं, वो सिर्फ किसके थ्रू देता है, अपने एक्शंस के थ्रू, मतलब वो किस तरह की एक्टिविटी कर रहा है, मतलब संवेदना और शारीरिक क्रियाओं से वो सीखता है। फिर है वस्तु स्थायित्व का भाव ना होना। जब बच्चे छोटे रहते हैं ना तो वो क्या सोचते हैं कि हर चीज़ चल फिर रही है, तभी गुड्डे गुड़िया सबसे क्या करते हैं, उन्हें खिलाते हैं, उन्हें पिलाते हैं, उनके साथ खेलते पिलते, उन्हें लगता है कि हर चीज़ क्या है, हर चीज़ चल रही है, कोई चीज़ स्थायी नहीं है। प्रतिवर्त क्रियाओं की अवस्था होती है। प्रतिवर्त क्रियाएँ क्या होता है कि मान लीजिए जैसे आवाज़ आई तो वो तुरंत डर जाते हैं, ठीक है, अगर लाइट गई तो वो फिर वो तुरंत चिल्लाने लगते हैं। तो जो छोटी छोटी ऐसे एक्शंस रिएक्शंस वाले होते हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा एक्टिविटी करते हैं, प्रतिवर्त क्रिया करते हैं। फिर जो दूसरा स्टेज है वह पूर्व संक्रियात्मक है, जो से दो से सात साल है। इसका मेन ये होता है कि बच्चा जैसे ही बड़ा होता है तो वो दूसरों से क्या करता है, अनुकरण करने लगता है, बड़ों को देखकर वही काम करने लगता है जैसे बड़ा कर रहा है। इसलिए कहते हैं ना कि बच्चे अपने बड़ों का सीखते हैं। तो ये पूर्व संक्रियात्मक में होता है जब बच्चे अपने बड़ों का अनुकरण करते हैं। इसमें दो स्टेजेस होती हैं, पूर्व प्रत्यात्मक जो दो से चार साल होता है। इसमें जो थिंकिंग का जो आधार होता है, चिंतन का आधार होता है, वह संकेत तथा चिन्ह होता है, मतलब सिंबल्स के थ्रू क्या करते हैं, चिंतन करते हैं। क्यों कैसे के प्रश्न ये बहुत ज़्यादा इस ईयर के बच्चे करते हैं आपसे, अगर आपके पास बैठ जाएँगे तो उनके क्वेश्चन ही क्वेश्चन होंगे। और यही खोज की अवस्था होती है, क्योंकि बच्चे हर चीज़ जो देखते हैं वो ये सोचते हैं, पूछते हैं कि ये चीज़ कैसे हुई है, क्यों हुई है, इसका क्या यूज है, ये क्यों है, तो इसीलिए इसको खोज की अवस्था कहते हैं। फिर है अंतःप्रज्ञान, ये है चार से सात वर्ष तक के बच्चों में होता है। इसमें है अविलोमीयता है और सामाजिक खेल। बच्चे इस उम्र में क्या करते हैं, जो डॉक्टर और जो सोशल रिलेटेड जो गेम होते हैं ना, जैसे दुल्हा दुल्हन, ये सब खेलते हैं, क्योंकि उन्हें दूसरों के बीच में ग्रुप बनाना, इन सब में उन्हें मज़ा आने लगता है खेलने में। और अविलोमीयता है, जैसे मान लीजिए कि अगर दो डंडे हुए हैं, दो डंडे अगर आपके समान साइज के हैं रखे हुए हैं, अगर वो बराबर रख रहे हैं तो बच्चा कहेगा बराबर है, लेकिन अगर उसको आगे पीछे आप रख ले रहे हैं तो कहेगा नहीं ये छोटा है ये बड़ा है। अगर आप मान लीजिए कि एक गिलास का पानी आप बड़े गिलास में डाल दे रहे हैं तो फिर वो ये कहेगा कि इसमें कम पानी था इसमें ज़्यादा है। उसके अंदर क्या है, वो अविलोमीयता है, अभी वो नहीं समझ पा रहा है उसके कॉन्सेप्ट को।
अब जो थर्ड स्टेज है वो है आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो कि सात से ग्यारह वर्ष है।
इसमें विलोमीयता का भाव आ जाता है और संरक्षण का भाव आ जाता है, वर्गीकरण और क्रमबद्धता।
विलोमीयता हम पढ़े थे और संरक्षण में यही भाव है जो आपके पानी का है ना, कि उसकी जो क्वांटिटी है वो चेंज नहीं हुई है, लेकिन बच्चा ये पहले नहीं समझ पाता था, वो समझ पा रहा है कि हाँ ये पानी कम हो गया है या तो पानी उतना ही है, केवल बड़े ग्लास में हमने उसको डाल दिया है। वर्गीकरण क्या है कि अब क्या है कि अगर उसको आप कलरफुल या तो फिर कोई आप ट्रायंगल, स्क्वायर ये सब दे देंगे तो वो क्या करने लगता है, उसका वर्गीकरण करने लगता है कि हाँ ये चीज़ है, वो चीज़ है, चीज़ों को समझने लगता है, मतलब देख करके। मूर्त संक्रियात्मक इसीलिए है ना कि जो भी ऑपरेशन उसके माइंड में हो रहा है वो देख कर हो रहा है ना, वो जब सामने चीज़ें देखेगा तभी वो कर पाएगा उसका ऑपरेशन, बिना देखे वो अभी भी नहीं कर पा रहा है, जो सात से ग्यारह साल का बच्चा है। क्रमबद्धता भी यही है कि उसकी थिंकिंग में क्रमबद्धता होती है, लेकिन वो क्या है, मूर्त है, थिंकिंग में होती है। अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो है चौथा है, ये ग्यारह से पंद्रह साल का होता है। इसमें हम लॉजिकल थिंकिंग करने लगते हैं, समस्या का समाधान करने लगते हैं, परिकल्पना करने लगते हैं, क्योंकि ये सब क्या है, अमूर्त है, जो कि हम चीज़ों को देख कर नहीं कर रहे हैं, हम अपने माइंड में कर रहे हैं चीज़ों को बिना देख करके। तो जब हम चीज़ों को नहीं देख रहे हैं, अपने माइंड में उस चीज़ की छवि बना ले रहे हैं, तब हम क्या करते हैं, लॉजिकल थिंकिंग करते हैं। तभी तो हम प्रॉब्लम सॉल्विंग भी तभी होते हैं ना, सामने तो से देख कर तो प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं होते। अगर हमारा माइंड काम करता है तभी हम किसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं और तभी हम कल्पना कर पाते हैं कि अच्छा ये चीज़ ऐसे हो सकती है, ये चीज़ इस तरह से हुई होगी। तो ये था आपका पियाजे का थ्योरी। अगर आप लोग को समझ में आया होगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा और हमें सजेस्ट करिए कि आपको और कौन सा टॉपिक पढ़ना है और आपको कौन सा टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है। Thank you.